नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं Vindhya Times. मैहर जिले के रामनगर क्षेत्र में प्रशासनिक सक्रियता ने कच्ची उम्र में ससुराल भेजी जा रही दो नाबालिग बेटियों का विवाह रुकवा दिया। दोनों बेटियां एक ही परिवार की थीं और उनका विवाह एक ही परिवार में होने जा रहा था। जानकारी के अनुसार रामनगर थाना क्षेत्र के ग्राम गिलहरी में यादव परिवार की दो नाबालिग बच्चियों के लिए पन्ना जिले के ईसानगर से बारात आई थी। मंडप सजा हुआ था और शादी की रस्में भी शुरू हो चुकी थीं। इसी बीच रामनगर टीआई संतोष तिवारी, महिला एवं बाल विकास विभाग की पर्यवेक्षक सुमन जायसवाल और तहसीलदार ललित धरवे मौके पर पहुंच गए। प्रशासनिक अमले के पहुंचते ही वहां हड़कंप मच गया। आपको बता दें कि मैहर जिले के रामनगर थाना क्षेत्र में बाल विवाह का मामला सामने आया था, जहां लाडो टीम की सक्रियता से बाल विवाह को संपन्न होने से रोका गया। शनिवार को पन्ना से आई बारात में तेरह और पंद्रह साल की दो बच्चियों के हाथ पीले करने की तैयारी हो रही थी। स्थानीय ग्रामीणों की मदद से इस बाल विवाह की सूचना मिलने के बाद महिला बाल विकास की टीम ने रामनगर के प्रशासनिक अधिकारियों की मदद ली और वहां पहुंचकर विवाह को रुकवाया। इसके साथ ही बाल विवाह कर रहे दोनों बच्चियों के परिजनों को समझाइश देते हुए बताया कि बालिग होने के बाद ही बच्चियों की शादी करें। कार्यवाही में एसडीएम डॉक्टर आरती सिंह, तहसीलदार समेत महिला बाल विकास कर्मचारियों की उपस्थिति रही। जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास सौरभ सिंह ने बताया कि जिले में यादव परिवार नाबालिग बच्चियों की शादी करने की सूचना मिली थी। ऐसे लोगों को सही सलाह देते हुए जागरूक करने के लिए लाडो टीम गठित की गई है। ग्राम गिलहरी में बाल विवाह के मामले में विवाह को रोकने में लाडो टीम को एक बड़ी सफलता मिली है। आपको बता दें कि बातचीत के दौरान सुमन जायसवाल ने बताया कि मौके पर मौजूद लोगों से पूछताछ कर बच्चों की उम्र की तस्दीक की गई तो पता चला कि एक की उम्र तेरह साल और दूसरे की उम्र पंद्रह साल है। इसके बाद प्रशासन ने दोनों पक्षों को बैठाकर समझाया कि वो कानून का उल्लंघन कर रहे हैं, साथ ही अपने बच्चों का भविष्य भी अंधकार में धकेल रहे हैं। काफी देर चली कोशिशों के बाद दोनों पक्षों ने नाबालिगों का विवाह रोकने पर सहमति जताई और बारात वापस लौट गई।